rita bahuguna जोशी जी हमारे साथ जुड़ जुड़ चुकी हैं, जो कि पर्यटन एवं परिवार कल्याण मंत्री हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है रीता जी। सबसे पहले आपको बधाई इसलिए कि आप लोगों ने हैट्रिक बनाई है और कुल मिला जुला के जितनी मेहनत हुई उसका नतीजा सामने आ रहा है। कमल खिल रहा है नगर निगमों में और निकायों में और नगर पालिका में। rita bahuguna जोशी जी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, जो कि Uttar Pradesh सरकार में मंत्री हैं, पर्यटन एवं परिवार कल्याण मंत्री। रीता जी, सबसे पहले आपको हम बधाई देना चाहेंगे इसलिए कि जितनी मेहनत bjp ने की थी और उसका नतीजा, उसका रिजल्ट मिल रहा है और निकाय चुनाव में bjp का कमल खिल गया है। आपसे जानना चाहेंगे कि क्या प्लान ऑफ एक्शन होगा सिटी सरकार को और भी स्ट्रांग बनाने के लिए और लोगों की उम्मीदों पर खरा उतरने के लिए। चलिए हम लगातार उनसे संपर्क करने की कोशिश करेंगे। इस बीच में आपको अपडेट कर दें कि bjp प्रत्याशी, अपडेट कर दें आपको, एक तो अलीगढ़ से अपडेट है, चौदहवें राउंड में बीएसपी मेयर प्रत्याशी उनतालीस सौ छह वोट से आगे हैं राजीव अग्रवाल के मुकाबले। बनारस में सोलह राउंड के बाद bjp की मृदुला तिरसठ हजार से आगे हैं। बनारस में एक्सपेक्टेड भी था और बनारस, गाजियाबाद और लखनऊ, इन तीन जगहों पर निश्चित रूप से जीत का मार्जिन एक ज्यादा होने की उम्मीद थी। rita bahuguna जोशी जी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं, पर्यटन एवं परिवार कल्याण मंत्री। आपका बहुत बहुत स्वागत है रीता जी। सबसे पहले आपको बधाई देना चाहेंगे नगर निकाय चुनाव में जिस तरीके से तेजी से bjp बढ़ रही है आगे की तरफ और कमल खिलाने जा रही है उसके लिए, और साथ ही साथ आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि अब लोगों की उम्मीदों पर खरा उतरने के लिए सिटी सरकार का आपका प्लान ऑफ एक्शन क्या होगा, इसलिए कि आपकी केंद्र में भी सरकार है, स्टेट में भी सरकार है और अब निकाय में भी आपका कब्जा होगा।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी और हमारी सरकारें, चाहे वो दिल्ली में हो चाहे प्रदेशों में हो, उनका एक ही संकल्प है कि हमें जो है वो कल्याण, लोक कल्याणकारी कार्यों को जमीन पर उतारना है और जनता की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए परिश्रम करना है, स्वच्छ प्रशासन देना है। 2014 में देखिए मोदी जी में लोगों ने विश्वास किया और लोग कहते रहे कि फेल हो रहे हैं, तो 2017 के चुनाव में Uttar Pradesh ने और बढ़त दी भारतीय जनता पार्टी को। हमने जो संकल्प पत्र उठाया और योगी जी मुख्यमंत्री बने, कितना कटाक्ष हुआ, लेकिन आठ महीने में योगी सरकार ने जो काम किए उस पर ये मोहर लगी है।
जी।
और इसी तरह से उत्साहित होकर अगर हम लोग काम करते रहे और पार्टी जमीन पे रही तो 2019 में तो सभी सीटें हमारी होंगी।
जी। जी जी। जी रीता जी, रीता जी आपको रोकना चाहेंगे। दिनेश शर्मा जी भी जुड़ चुके हैं, डिप्टी सीएम, और आपका बहुत बहुत स्वागत है दिनेश जी, और एक बार फिर से हैट्रिक बनाने के लिए आपका बहुत बहुत स्वागत है और आपको बहुत बहुत बधाइयाँ, इसलिए कि एक बार फिर से निकाय में आपका कब्जा होने वाला है। आपसे भी वही सवाल पूछना चाहेंगे कि जो उम्मीदें हैं लोगों की उस पर खरा उतरने के लिए प्लान ऑफ एक्शन क्या है, इसलिए कि पहले भी नगर निगम में आप आपके कब्जे में था आप लोगों के, लेकिन सरकारें दूसरी थी तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमियां रह गई थी।
बिल्कुल, बहुत धन्यवाद।
अब आपकी सरकार है, क्या प्लान ऑफ एक्शन होगा?
देखिए, जो हम लोगों ने काम किया था स्थानीय सरकारों के आधार पर, वो विपरीत परिस्थितियों में करके बेहतर काम करके दिखाया। जनता का विश्वास इससे जागृत हुआ था। केंद्र सरकार में हमारी जीत के बाद प्रदेश सरकार में जो हमारी जीत हुई है, उस प्रदेश सरकार की जीत के बाद से हमारे मुख्यमंत्री श्री आदित्य योगीनाथ जी ने जिस प्रकार से मैक्सिमम अपना समय प्रगति के कैसे हो Uttar Pradesh की इसमें लगाया, सारे मंत्रियों के साथ में बैठकर कई कई घंटे तक, रात को बारह बारह एक एक दो दो बजे तक का जो मंत्रणा करके एक नियोजन 20 दिनों में तैयार किया कि हमारा अभी तक क्या किया, अब क्या करना है और भविष्य में क्या करना है, उसके आधार पर जो कार्य किया है, मैं समझता हूँ विकास की इस अवधारणा को Uttar Pradesh की जनता ने सराहा है।
जी।
और हमारे वो तो परीक्षक हैं जनता, और जनता ने परीक्षा का जो परिणाम आज हमें दिया है उसमें हमको डिस्टिंक्शन मार्क्स में प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण किया है। पहले तो हम तो सत सत नमन करेंगे अपनी जनता का, अपने कार्यकर्ताओं का और अपने नेतृत्व का, जिनके सबल नेतृत्व के आधार पर आज स्थानीय स्तर पर भी हमें काम करने का सुअवसर प्राप्त हुआ है। भारतीय जनता पार्टी का हमेशा से मत रहा है कि केंद्र का बेहतर सामंजस्य Uttar Pradesh से और प्रदेश का बेहतर सामंजस्य स्थानीय सरकार का होना चाहिए। अब ये अवसर हमें मिला है, हम परिश्रम की पराकाष्ठा के आधार पर बेहतर काम कर सकेंगे, ये ऐसा पूरा विश्वास है।
जी।
और हमने जो संकल्प पत्र धारण जारी किया है उसके आधार पर हम काम करेंगे।
मतलब मतलब पहले पहले मतलब पहले जो शिकायतें जनता को थी, खासतौर से लखनऊ में नगर निगम के का, कामकाज को लेके या और जगहों पे, आ, वो उसको कम से कम उस, वो वो दोहराया न जाएगा और उस, उसको कम से कम उसकी भरपाई हो जाएगी।
आपको लखनऊ के बारे में बता दूं, लखनऊ में मोस्ट ऑनरेबल मेयर का दर्जा मुझे वर्ल्ड में मिला और लखनऊ में ही मुझे यहाँ पर रहते हुए सदस्यता अभियान में गिनीज बुक में जाने का अवसर मिला। यहीं से लखनऊ के मेयर के नाते मुझे पीस एम्बेसडर का पूरे विश्व में मुझे अवार्ड मिला कोरिया में, और यहीं से Limca book of the record में हमारे जीत का रिकॉर्ड बना। यानी हमने काम किया था तभी जनता ने हमें इस रूप में स्वीकार किया और आज वो अवसर है कि अभी आदरणीय संयुक्ता जी का पूरा परिणाम नहीं आया है।
जी।
मैं कह सकता हूं लाखों लाख वोट से जीतेंगे, मैं पहले से पहले कह रहा हूं कि लखनऊ सहित पूरे प्रदेश ने भारतीय जनता पार्टी के कार्यों को सराहा है, केंद्र में भी, प्रदेश में भी और स्थानीय स्तर पर भी जो हमने काम किया है, हमारी कार्यशैली के प्रति उन्होंने अपना समर्थन दिया है।
चलिए चलिए जी। दिनेश दिनेश जी दिनेश जी जी दिनेश जी हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार हेमंत तिवारी जी भी जुड़े हुए हैं, वो कुछ पूछना चाहते हैं आपसे।
डॉक्टर साहब नमस्कार, हेमंत तिवारी बोल रहा हूँ।
हाँ नमस्ते हेमंत जी।
हाँ डॉक्टर साहब, एक प्रश्न कौंध रहा है मेरे मस्तिष्क में कि आप तो उस वक्त मेयर रहे लखनऊ के जब आपको प्रदेश सरकार से कोई सहयोग नहीं मिला, इस तरह की स्थितियां उत्पन्न हुई। अभी दो भूतपूर्व मेयर हमारे पास हैं इस पैनल में, आप हैं डॉक्टर साहब और rita bahuguna जोशी हैं।
जी।
आप लोगों ने राज्य में दूसरे दल की सरकार होने पर निर्वाचित महापौर का दंश झेला है, अख्तियारों को लेकर के, अधिकारों को लेकर के। अब तो सोने पे सुहागा है, केंद्र में मोदी जी हैं, प्रदेश में योगी जी हैं, आप हैं, और सिटी सरकारों की तिकड़ी आपने बनाई है। तो क्या संविधान के चौहत्तरवें संशोधन के, की, के, के जो सलाह थी, उसके जो उपादान है, उसको लागू करने का मुफीद अवसर ये नहीं है?
जी। जी।
आप ये
जी।
देखिए, आदरणीय हेमंत जी बड़े वरिष्ठ पत्रकार हैं और उनका विश्लेषण हमेशा लोग उसको बड़ा सराहते हैं। मैं इतना कह सकता हूं कि वर्तमान सरकार प्रतिशोधी सरकार नहीं होगी और वो अगर जहां पर हमारा बहुमत नहीं भी होगा, हम विपक्ष को पूरा सहयोग और कार्य करने का अवसर देंगे। नगर निकायों के अधिकार ज़्यादा रहें, इस बात के हम प्रारंभ से हिमायती रहे हैं। नगर निकायों का प्रदेश से और प्रदेश का केंद्र से बेहतर सामंजस्य, एक आदर्श सामंजस्य बैठेगा, मैं ये पूरे विश्वास के साथ आपके चैनल के माध्यम से कह सकता हूँ।
जी। दिनेश जी, एक एक बहुत अहम सवाल है कि नगर निकायों को और नगर निगमों को और पंचायतों को फंड को लेके हमेशा कहीं ना कहीं क्राइसिस होती रहती है। वो अपने जो ज़रूरी कामकाज हैं वो भी फंड की वजह से, फंड कम होने की वजह से नहीं हो पाता था। उसको लेके आप लोग की सरकार के पास क्या क्या कार्य योजना है, कैसे फंड जनरेट करेंगे और कैसे कैसे सारी चीज़ें करेंगे?
नहीं नहीं, देखिए देखिए हम लोगों ने पूरा एक समग्र योजना तैयार की है। <clears throat> संकल्प पत्र में हमने कहाँ पे हम क्या करेंगे ये हमने बनाया है। स्मार्ट सिटी के रूप में तमाम जो हमारे जिले हैं उनको हम पहले घोषित कर चुके हैं और उसमें एक समग्र प्लान की अभी कल्पना है। अमृत योजना का प्रदेश सरकार की योजनाओं के साथ में हमने तालमेल बैठाला है।
जी।
आ, हर वर्ग का, हर वर्ग का और हर क्षेत्र का एक समग्र विकास हो सके इंफ्रास्ट्रक्चर के संदर्भ में, चाहे वो बिजली हो, सड़क हो, पानी हो, जल की निकासी का काम हो, नालियों के निर्माण का हो या जल आपूर्ति के समवृद्धि का हो, उनके प्रेशर को ठीक करने का हो, गृह कर और जल कर के सरलीकरण का हो या ई टेंडरिंग का हो या हम ऑनलाइन सर्विसेज को शुरू करने का हो, जानवरों के संरक्षण का हो, हम प्रत्येक चीज़ में स्थानीय सरकार से सहयोग स्थापित करेंगे और एक बेहतर सरकार के नतीजे हम Uttar Pradesh में देंगे योगी जी के नेतृत्व में, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है।
जी। दिनेश शर्मा जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और एक बार फिर से आपको आपको बधाई देते हैं।
बहुत बहुत बधाई भी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत बधाई भी आपको।
रीता जी, रीता जी लगातार हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। रीता जी, एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आपसे पूछना चाहेंगे। पहली बात तो ये है कि एक जो सिटी सरकार का आपका उसको अथॉरिटी देने का, उसको फंड देने का, उसका प्लान ऑफ एक्शन क्या होगा, ये सवाल आपसे भी पूछेंगे। और साथ ही साथ ये भी सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है कि इन दिनों लखनऊ एयर क्वालिटी इंडेक्स के मामले में राजधानी और Uttar Pradesh के तमाम शहरों का हाल बहुत बुरा रहा है। पीएम 2.5 400 से ऊपर रहा है। तो इस तरह का चूंकि संकल्प पत्र में आपकी तमाम चीज़ें हैं, लेकिन पोल्यूशन को लेके भी कोई कार्य योजना नगर निगम स्तर पे कुछ बनाई जाएगी ताकि लोगों में अवेयरनेस फैले?
देखिए, आपने जहाँ तक कहा, अभी शर्मा जी ने बहुत अच्छी बात कही है। मैं जानती हूँ कि मेरी सरकार डिसेंट्रलाइजेशन में, विकेंद्रीकरण में विश्वास करती है और जिस तरह से केंद्र सरकार प्रदेश सरकार को मदद दे रही है और आपने देखा नीति आयोग के माध्यम से लगातार वो बढ़ती जा रही है, उसी प्रकार प्रदेश सरकार भी स्थानीय को सशक्त करेगी। और ये बात सही है कि मल्टी डिपार्टमेंटल होता है, जहाँ पर पीडब्ल्यूडी को काम करना होगा वो करेगी, हम जहाँ पर हम लोगों को एनएचएआई से मदद मिलेगी उसको लेंगे, जो सिटी डेवलपमेंट के लिए जो हमारा दिल्ली कर सकता है डेवलपमेंट मिनिस्ट्री उससे मदद लेंगे। महिला बाल कल्याण की बहुत योजनाएं हैं, मलिन बस्ती की योजनाएं हैं, तो इस सारी योजना को का कन्वर्जेंस होगा।
जी।
केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार में जब कन्वर्जेंस होगा और हमारे लोकल लेवल पे होगा, कॉरपोरेशन से, म्यूनिसिपैलिटी से, तो निश्चित रूप से वो एक बड़ा पैकेज होगा। एनवायरनमेंट के लिए भी क्वेश्चन किया, हम लोग इन सिटीज में ट्रैफिक रेगुलेशन से लेके इंसिनरेटर से लेकर और गार्बेज कलेक्शन की नई विधियों को अपनाने जा रहे हैं।
जी।
हमारे संकल्प पत्र में लिखा है कि हम रोड क्लीनिंग के लिए और ख़ास तौर से जो हमारे वार्ड्स हैं उनमें हम जो है वहाँ की जनता की पब्लिक की सोसाइटी बनाएंगे। तो इस तरह से सिटीजन चार्टर है, सिटीजन सोसाइटीज़ हैं, कमेटीज़ हैं, सबको लेंगे। तो देखिए सिटी प्लानिंग के लिए जैसे इनको बताया स्मार्ट सिटी भी आ रही है, बहुत सारा काम हो रहा है।
जी।
तो we will progress in that way कि सबको साथ लेकर शहर का प्रबंधन करें। और अभी तक क्योंकि अलग-अलग सरकारें थी तो ये नहीं हो पा रहा था, अब हो पाएगा।
रीता जी, एक अहम सवाल है, नगर निगम की बहुत सारी ज़मीनों पे और नगर पालिका की ज़मीनों पे पूरे Uttar Pradesh में तमाम कब्जे होते रहे हैं। हालांकि इधर काफ़ी कुछ हुआ है, एंटी भूमाफिया जो सेल आप लोगों ने बनाया, लेकिन वहाँ पे जो विद्यालय चल रहे थे वो विद्यालय भी कई जगहों से वो कहीं ना कहीं गायब हो गए, कहीं ना कहीं कब्जे हो रहे हैं। तो इनके इनके लिए क्या प्लान ऑफ एक्शन होगा आप लोग का?
देखिए, हम लोगों की जो अभी पॉलिसी है वो स्पष्ट है कि कोई भी गवर्नमेंट लैंड पर या पब्लिक लैंड पर हम जो इंक्रोचमेंट हुआ है लोगों का, खासतौर से भूमाफियों का, उससे हम उसको मुक्त कराएंगे। और इसके लिए हर डीएम के नेतृत्व में जिलेवार कमेटियां बन गई हैं, जिसमें नगर निगम के म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन कॉर्पोरेटर्स भी हैं, सीईओज हैं, और ये सब मिलकर तैयार कर रहे हैं सूची। और खाली करने का काम भी शुरू हो गया है। बीस हजार हेक्टेयर से ज़्यादा ज़मीन खाली कराई जा चुकी है और खाली कराई जा रही है।
जी।
और नगर निगम क्योंकि अब गवर्नमेंट का सपोर्ट रहेगा तो नगर निगम अपना भी लैंड खाली कराएगा और नगर पालिकाएं खाली कराएंगी।
जी।
हम लोगों का एजेंडा है कि हम, हम लोगों के कब्जों से मुक्त करेंगे।
अच्छा रीता जी, फाइनली एक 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 इंपॉर्टेंट सवाल आपसे ये पूछना चाहेंगे कि अब तो अब तो आपका आपकी पार्टी जीत जीत की तरफ बढ़ रही है, एक तरह से जीत चुकी है, तो पूरा क्रेडिट किसको जाता है? इसलिए कि मुख्यमंत्री ने भी छोटी छोटी जनसभाओं को संबोधित किया, आप सब लोग और सारे नेतागण और सारे मंत्री बिल्कुल इसको युद्ध स्तर पे इस लड़ाई को लेते रहे।
लोकतंत्र को गंभीरता से लेती भारतीय, जब चुनाव आते हैं तो संवाद उसका अहम हिस्सा है और हमारी पार्टी ने ये देखते हुए भी कि अन्य पार्टियां हमसे बहुत पीछे हैं, लोगों करते हैं, हमने भरपूर मेहनत की है क्योंकि यह आवश्यकता तांत्रिक व्यवस्था की। लेकिन जिस तरह से 2014 से अब तक केंद्र सरकार ने मोदी जी के नेतृत्व किया, में योगी जी ने जिस तरह से संकल्प पत्र को लागू करने के लिए परिश्रम किया, पूरी पार्टी ने किया, हमारी गवर्नमेंट ने किया, ये उसका एंडोर्समेंट है, उस पर ये मोहर है। तो निश्चित रूप से ये लगातार जो काम होते जा रहे हैं, विशेषकर सबका साथ सब विकास के सिद्धांत पर, अब कोई जात पात पे वोट नहीं दे रहा है, लोग डेवलपमेंट पे दे रहे हैं। तो डेवलपमेंट का एजेंडा जो मोदी जी ने और bjp ने समक्ष रखा है, मतदाताओं को उसको सराह रहे हैं, उसका समर्थन कर रहे हैं। मुझे लगता है कि ये हमारी कार्य प्रणाली और तेज जाएगी और जनता अधिक से अधिक साथ आती जाएगी।